बाहर दुनिया आपसे डरती है ये तो सर महल बाहर वालों ने क्रियेट किया वाज़े अमने तो किया ने इस चीज़ गासी ने शुरूबात किये रियक्षन में काउंटर में मैंने जुरूर मारे है दोस्तों एक बार फिट से आपका स्वागत है प्रजापती निउस में एक बार फिट से जेल में रहकर लॉरेंस बिश्नोई ने करवाई हत्या ताज पोशी से पहले राजस्तान की धरती एक बार फिर खून से लाल हुई क्योंकि राजपूत करणी सेना अध्यक्ष सुख देव सिंग गुगामेडी के हत्या के बाद जैपूर में तनाव के हालात बन गए और इस हत्या के जिम्मेदार कोई और नहीं बलकि लॉरेंस बिश्नोई और उसकी गैंग खुता जा रहा है क्या उसका दाउद इब्रहिम से कोई लिना दिन है और सबसे बड़ा सवाल के वाकई में लॉरेंस बिश्नोई जर्म की दुनिया में अपनी गल्फन की वज़े से आया था आज की वीडियो में मैंने आपको दोस्त विशाल प्रजापति आपको सब कुछ बताऊंगा बस मेरे साथ वीडियो में इसी तरफ बने रही है लेकिन हाँ वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है वीडियो के नीचे रैड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखरा होगा उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में पैल पर जाकर ये कहा कि हत्या किसी और नहीं बल्कि हमने करवाई है क्योंकि सुकदेव लॉरेंस बिश्णोई के दुश्मनों के साथ मिलकर काम कर रहा था इसलिए उसे मौत के घाट उतारा गया और ये कोई पहली बार नहीं है सिद्धू मुसेव वाला का यही हाल हुआ था व जाता है लॉरेंस बिश्णोई शहीद भगत सिंग को अपना रोल मॉडल मानता है और जेल की दिवारों पर भी उनके पोस्टर लगाता है पर दोस्तों सिर्फ 31 साल की उम्र में दर्जनों से जाधा आपरादिक मामले अपने नाम दर्ज करवाने वाला लॉरेंस बिश्णो पर दोस्तों सवाल ये खड़ा होता है कि एक पुलिस वाले का बेटा आखर कैसे जर्म की दुनिया का बेताज बादशा बन गया 22 वरवरी 1992 में पंजाब के फाजिल कामे जन में लॉरेंस बिश्णोई को उसकी माने लॉरेंस नाम दिया जिसका मतलब होता है दूद की तरह चमकने वाला लॉरेंस को बचपन से ही बड़ लाड प्यार से पाला गया पिता पुलिस में तैना थे उपर से करोणों की खांदानी जमीन थी इसलिए बेटे ने बचपन से ही जो फरमाईश की पूरी की गई लॉरेंस खेल में अच्छा था इसलिए परिवार को लगता था कि एक दिन वो खेल के खेल के खेत्र में परिवार और देश का नाम रोशन करेगा पढ़ाई के लिए लॉरेंस ने चंडिगर के डिएवी कॉलेज में अडिमिशन लिया और यही से उसने अपराद की दुनिया में अपने कदम रखे साल दुज़ाराट में पहले तो उसने छातरसंग का चुनाव लड़ा जिसमें वो हार गया लेकिन चुनाव हारने के बाद लॉरेंस विशनोई की दूसरे पक्ष से दुश्मनी हो गई एक बार दोनों पक्ष आपस में हमने सामने आगे आपस में फायरिंग करने लगे और इस पूरे हादसे से ही लॉरेंस की जि की हत्या गर्दी थी बस इसी के बाद से लॉरेंस को ख्यात गैंग जगु भगवानपुरी के गिरों में शामिल हो गया और जुर्म को उसने अपनी दुनिया बना ली यानि कि आज के टाइम पर भारत का सबसे बड़ा गैंस्टर जुर्म की दुनिया में अपने सच्चे प लॉरेंस बिश्नोई की तुलना दाउद इबराहिम से की जा रही है क्योंकि इससे पहले जब भारत के सबसे बड़े गैंस्टर का नाम आता था तो लोग दाउद इबराहिम को याद करते थे लेकिन अब लोगों की जुबान पर सिर्फ और सिर्फ लॉरेंस बिश्नोई हो क्राम की गैंग ने किया था आपको बता दे लॉरेंस बिश्नोई की गैंग इतनी जादा बड़ी है कि इसमें जो शूटर्स हैं वो 700 से जाद है और जो छोटे मोटे काम करने वाले इनफॉमर या फिर डराने धमकाने वाले लोग हैं उनकी संख्या तो हजारों में जो पलक फिरोती और बाकी तरह के काम करने के लिए आगे रहते हैं और जब क्राइम पूरा हो जाता है तो लोग खोले तो आर पर अपना नाम बताते हैं और कारण भी बताते हैं कि क्यों इन्होंने लोगों की जान ली या फिर उनके साथ कुछ वलत किया बिश्नोई गैंग को ये भी पसंद नहीं कि कोई उनके खिलाफ जाए इसलिए जो कोई भी ऐसा करने ही कुशिश करता है उसे मौत का मुझ देखना पड़ता है अब अगर देखा जाए तो लोरेंस बिश्नोई की कहानी किसी फिल्म स्टोरी से कम नहीं है जिसमें लव स्टोरी भी है ड्रामा भी है ठीक वैसा ही जैसा है दाओद इबराहिम की जिंदगे में हुआ करता था हलाकि दाओद इबराहिम ने तो कई सारे मासूम लोगों की जाने ली हैं लेकिन लोरेंस बिश्नोई केवल अपने दुश्मनों को चुन-चुन कर मारता है और मारने के बाद कहीं भागता नहीं है बलकि खुले तोर पर अपना जुर्म सुईकार करता है लेकिन इसके बेसिस पर हम लोरेंस बिश्नोई गैंग को सही नहीं कह सकते हैं क्योंकि अगर इनके जुर्म का सिलसला इसी तरह बढ़ता चला गया तो इन पर काबू पाना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि देखा आगे चलकर दाओद इबराहिम के तरह देश को दोगा दे दे और मासूम लोगों की जाने लेना शुरू कर दे वैसे आपको क्या लगता है क्या लोरेंस बिश्नोई भी दाओद इबराहिम की तरह देश दिरोई बनेगा या फिर अपने अलगी पैचान बनाएगा अपना जब आप कॉमेंट में बताईए और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारी चैनल प्रजापती न्यूज को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद जा भारत दोस्तों आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें दोनों देखिएगा बहुत अच्छी वीडियो बनिये